असलाम अलेकुम फ्रेंड्स वेलकम टू मैं न्यू ब्लॉग कैसे आप सब उमीद करते हूं आप सब बिल्कुल ठीक होंगे बहुत खोश होंगे और हमें बिल्कुल ठीक है अलहम्दुरेला तो बस जी यहां पर आयान बना रहे हैं मेंगी और आज मैं अपने वीडियो में प सब्ञें काने वाला हैं माश्या फिरोहीं बनने बाली थे तो फिर क्या हुआ कॉख इंतजार करते करते कहीं मेहनी अमें बुड्डियों जाऊं नई तो मैं कप से इंतजार कर रही थें चार महीने निकल गए अब दूबली होंगी, अब दूबली होंगी, क्या है ये, मेरे साथ मजा कितना बड़ा, कितना करेगा सबर, क्या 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 करनी, अम्मी वेसे आप डाइट में क्या क्या लेटी हो खाने में, आयान तुम चुपरा हो जाए, अमें मुझे बताओ, मेरा भी थोड़ा सा कारूंगी, मैं भी दूबली होना चाहते हैं, अमें बताओ, दूर से बेटा, और दूर से करो बेटा, दोनों भाई मिलके खाना हां, लडाए मत करना, इतनी बनाने दूंगे, इसके बाद अब बनाने नहीं दूंगी, मैं, नई, द कोनों खाएंगे, हारिश भी खाएगा तुम भी खाओगे, बेटो दोनों भाई अच्छे सकाओ तमी से बटके, क्या मतलब इसको, इसका मतलब भाई है, जालो शुप चाप का, लो हटा पर भाई है, बाद आच्छे से, और यहाँ पर एक्यूरियम साफ कर रहे हैं, यह और अट्टु भान, और आपने तो देख ही हुगा, एक्यूरियम कितना गंदा हो रहा था, काफी दिनों से हम लोग कोशिश कर रहे थे, कि अब साफ हो जाए, आप साफ हो जाए, मैं इनको बोल भी रही थी, लेकिन यह भी आज आते हैं, कभी कबार खाने के लिए भी नहीं आपाते हैं, तो इसलिए दिन भर कोई टाइम ही नहीं होता कि यह सब काम हो जाए, तो इस तरह के कामी रात में ही करते हैं, तो बस अब दोनों भाई लागे हैं थोड़ा पानी खाऊं खाऊं, एक तो मर गई हेट्टू भन, हट्जा बेटा रास्ते में से हट्जा, एक मरी ना उस दिन, पर्सों के दिन, वो ओरेंज वाली है ना यान, ओरेंज, पर्सों के दिन, औरेंज वाली है, बड़ी थी दादी, सम्में बड़ी नहीं लेकिन, विस्तर पे पे, शार्क बोलते हैं उसको, ऐसे ही नहीं बोलते हैं, हे वो शार्क, साथ हो रहा है, उसको अजली नहीं, कहां करें, को पीछे तो मैं कर के आऊं साफ पीछे से जगा अच्छे यह हमारी मचलियां जो कि सिर्फ और सिर्फ अब चार बची है इन्होंने बारा लेक्या थे सिक्स पेर लाए थे जिसमें से अब सिर्फ चार बची हो और एक भी पेर नहीं है यह चार अलग अलग मश्या हैं और बस हर मन्थ इनको एक नएक बार साफ करना पड़ता नहीं तो इनका पानी बहुत खराब हो जाता है तो बस पिछले टाइम आपने देख रही होगा एक मश अचली मर चुकी थी तीन-चार दिन पहले अभी तो इन्होंने फिल जल्दी से पानी चेंज कर दे वेसे तो इतना टाइम लगता नहीं पानी चेंज करने में लेकिन इस बार थोड़ा जादी टाइम लगया पानी चेंज करने में तो बस आज यह कर रहे हैं सफाई वो भी मिश्किल से मैंने दो-टीन दिन पहले इन से कहा था कि सपाई कर दो तब जाकि उन्होंने आज टाइम निकाला और अभी भी सारे दस बज़री सारे दस बज़रात को हम लोग यह काम कर रहें खानावाना इन्होंने खा लिया अभी दुकान से आके सबसे पहले खाना खाया उसके बाद फिर यह वाले काम से लग गई है लोग और इसको भी का इसको भी ना साफ करने में काफी टाइम लग जाता है पुर एक यूरिम साफ करने में लगता है थोड़ा टाइम इसलिए सुपह इनकी नीन जल्दी खुलती नहीं है तो मैंने कहा भी करते हैं तो सुपह लेट हो जाएंगे हम लोग इनसान की ना बस का काम नहीं है इसमें ना दो जन लगते हैं और मुझसे ना वो एक यूरिम उठानी जाता तो दिखने में तो यसा लगता है कि पानी करने के बा हारिश को सुलाने चलें बिटा सुएंगे खाना विगिर हमने सबने खा लिया है और अब मैं हारिश को सुलाओंगी और लेटा हुआ है चलो मुबाइल रख दो बेटा अब सबसे जोग्डाइब यहां और यहां पर हॉल में जो कूलर रखा था ना वह भी मैंने इंसे कहा कि आप रख दो क्यूंकि कर मैंने इसकी सफाई कर दी थी तब अगेर अभी खाली करके मैंने उपर रख दिया था लेकिन आप यह वाला मैंने दोनों भाईयों को बुला कि आप इसको भी रखाओ क्योंकि पांच-दस मिट लगेंगे लेकिन यहां से बिल्कुल जगा हो जाएगी सफाई हो जाएगी क्योंकि जहां कूलर रखा होता है ना वहां पर निशान हो गए पानी के तो बस वह सफाई हो जाएगी अच्छे से और जिब चालू ही नहीं कर रहें तो उसको रखके क्या करेंगे हम ठंड में सभी कुलर को ना बढ़िया से पैक करके हम लोग च्छत पर रख देते हैं कितने अच्छ लगए ना बिटा कि फुलने के बाद कितना खुबसूरत लगता है यार यह कि अच्छ अच्छ वीजिए ने दिशा काले बढ़िया जाए यह नहीं ने या यह पापा घंडर भोगवा को फापा गाए आ कि हाए यह आट अट द्लसाए वारा सब्सक्तिव ना आ समय हो जो झाला व्यां ना आद कि नो आट रोगए थो यह पापा शुला है अनुभवा हम लोगों कुनाय की रिम बहुत पसंद है सबसे पहले जब इन्होंने लाना शुरू किया था ना तब पहली बार इन्होंने वो जुमट के जैसा चोटे से साइस काता है कान चोटे वो लेकि dwell तो इसके बार तीर महीं के बाद ही हमने यह बड़ा लेकिंगा हम लोगों को बहुत पसंद है और यह को पार दो शम estした जो इससे पहले जो दो आयत है वह फूट चुके थै यह तीसरा है तो हम लोगों को बहुत अच्छा लगता है और हम लोग इसको योज़ करें और रायान हारिश के लिए तो ऐसा लगता जैसे खिलोना अच्छा है ना बारिक बारिक हावा से बहतर है यह वाली अब नहीं उसकी बॉल निकाल दिए फेग दिये क्या है वाल ठीक है अच्छा ऑक्सीजन में जो बॉल लगी हुए होती है ना वो इनों ने निकाल दिए तो ऑक्सीजन में इतने बड़े बड़े बुल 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 निकल रहे सो पहले बहुत बारिक कि बारिक से निकलते थे जो दिखाई की भी में देते हुगемते दिए उनग बाहुर से। बहुत बढ़े बुल बुले से आरे ना तो बढ़े अच्छे लाग रहे सि वाठी क्या healthy ओ और उतनी करती ह तब दे के लिए अपना बहुत-बहुत क्याल रिखें, लाहाफेज़